बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हों। आज हम लोग बड़े ऊ की मात्रा के शब्द देखेंगे। कौन सी मात्रा के? बड़े ऊ की मात्रा के शब्द। बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द। बड़े ऊ की जो मात्रा है वह किसी भी वर्ण के नीचे लगती है। कहाँ लगती है? किसी भी वर्ण के नीचे। और क्योंकि ये बड़े ऊ की मात्रा है, इसलिए जब इसे किसी वर्ण के नीचे लगाते हैं तो उसका उच्चारण थोड़ा लंबा हो जाता है। जैसे हम पढ़ते हैं क, क के नीचे अगर हम ऊ की मात्रा लगाएंगे तो उसका उच्चारण क्या होगा? कू। क्या होगा? कू। अब इसी प्रकार इसमें देखिए फ, फ के नीचे बड़े ऊ की मात्रा लगाई तो क्या शब्द बना? फू। क्या शब्द बना? फू। और फिर ल, फ के नीचे बड़े ऊ की मात्रा फू ल, तो शब्द बना हमारा फूल। क्या शब्द बना? फूल। इसके बाद देखिए अगला शब्द क्या लिखा हुआ है? म य, य के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और र, य के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और र, तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? म, य पे नीचे ऊ की मात्रा लगाई तो यू र, मयूर। क्या शब्द बना? मयूर। यू का उच्चारण हमने लंबा किया ना, क्योंकि यू के नीचे हमने दीर्घ मात्रा यानी बड़ी मात्रा लगाई। और किसी भी वर्ण के पास अगर बड़ी मात्रा लगती है तो उसका उच्चारण थोड़ा लंबा हो जाता है। तो ये शब्द था मयूर। इसके बाद देखिए द के नीचे ऊ की मात्रा, तो क्या बना? पहले हमने इसको पढ़ा द और नीचे ऊ की मात्रा लगने से हो गया ये दू। क्या हुआ? दू। और फिर ध, तो शब्द बना दूध। क्या शब्द बना ये? दूध। आप सब पीते हैं ना सुबह सुबह, वो है ये दूध। अब इसके बाद देखिए, ये तो आप सब जानते ही होंगे कौन है ये। देखिए च, च के नीचे बड़े ऊ की मात्रा लगी तो चू। क्या बना ये? चू। फिर ह, ह के पास में बड़े आ की मात्रा हा, तो शब्द बना ये चूहा। देखिए हमने च और ह दोनों का उच्चारण लंबा किया है क्योंकि दोनों के पास में बड़े उ, बड़ी मात्रा लगी है। तो शब्द बना हमारा चूहा, चूहा। इसके बाद देखिए ज के नीचे उ की मात्रा जू और त के पास आ की मात्रा ता। ज के नीचे उ की मात्रा लगी तो जू, त के पास में बड़े आ की मात्रा लगी तो ता। शब्द बना जूता। क्या शब्द बना? जूता। ज का उच्चारण भी हमने लंबा किया और ता का उच्चारण भी लंबा किया, तो शब्द बना जूता। अब इसके बाद देखिए ये क्या है? फ। फ के नीचे उ की मात्रा और ल, ये हमने पहले भी देखा था, फूल। क्योंकि ल के पास कोई मात्रा नहीं लगी हुई इसका, इसलिए इसका उच्चारण हम छोटा ही करेंगे। और फ के नीचे बड़े उ की मात्रा लगी इसलिए फूल। क्या शब्द बना? फूल। अब इसके बाद देखिए ये क्या है? काजू। क, क के पास बड़े आ की मात्रा का, ज के नीचे उ की मात्रा जू, दोनों का उच्चारण लंबा करेंगे काजू। शब्द बना काजू, काजू। इसके बाद देखिए कुछ और मात शब्दों का हम उच्चारण करेंगे। भ के नीचे उ की मात्रा और ल, शब्द बना भूल। क्या शब्द बना? भूल। म के नीचे उ की मात्रा और ल, म का उच्चारण लंबा करेंगे क्योंकि बड़ी उ की मात्रा लगी हुई है, तो मूल शब्द बना मूल। इसके बाद फूल, झूल और जूल, जूल। इसके बाद नीचे देखिए सूप, सूप। क्या शब्द बना हुआ है? सूप, सूप। अब ध के नीचे बड़े उ की मात्रा तो धूप, धूप। र के पास बड़े उ की मात्रा रूप, रूप। कूप, कूप। भूप, भूप। अब नीचे देखिए बालू, क्योंकि ब के पास आ की मात्रा लगी हुई है इसलिए ब का उच्चारण भी लंबा करेंगे और ल का उच्चारण भी लंबा करेंगे, तो शब्द बनेगा बालू, आलू, भालू, कालू और चालू। तो आप इनको पढ़ेंगे ना तो आपको इनको पढ़ना, एक एक अक्षर को ध्यान से पढ़ेंगे तो आराम से पढ़ना आ जाएगा, ठीक है ना। बस थोड़ा सा इनके उच्चारण करते वक्त ध्यान देना है। अब आगे देखिए कुछ हमारे को वर्ण बनाने दिए हुए हैं, जैसे ज, ज के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और न, शब्द बना जून। क्या शब्द बना? जून। झ, झ के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और ठ, शब्द बना झूठ। क्या शब्द बना? झूठ। अब आप उच्चारण पे थोड़ा ध्यान देना, मैं बार बार नहीं बताऊंगी आपको, आपको स्वयं को इस चीज़ को समझना है। ख, ख के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और ब, शब्द बना खूब। क्या शब्द बना? खूब। घ, घ के नीचे ऊ की मात्रा और म, शब्द बना घूम। क्या शब्द बना? घूम। ज, ज के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और स, शब्द बना जूस। क्या शब्द बना? जूस। जय का उच्चारण हमने लंबा किया ना, तो शब्द बना जूस। ऐसे ही फ, फ के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और ल, शब्द बना फूल। क्या शब्द बना? फूल। पढ़ना आया ना आपको बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द? अब देखिए ऐसे ही कुछ शब्द हम और पढ़ेंगे। भ र पूर, तो शब्द बना भरपूर। शब्द क्या बना? भरपूर। अब इसके आगे देखेंगे फूल, फूल। क्या शब्द है? फूल, फूल। भूख, भूख। ये शब्द क्या है? भूख, भूख। इसके बाद देखिए झूम, झूम। ये क्या लिखा हुआ है? झूम, झूम। इसके बाद पूरब, पूरब। क्या शब्द लिखा हुआ है? पूरब, पूरब। पू के नीचे बड़े ऊ की मात्रा र ब, पूरब। क्या शब्द लिखा हुआ है? पूरब। इसके बाद देखिए अगला शब्द, न के नीचे बड़े ऊ की मात्रा नू त न। क्या शब्द लिखा हुआ है? नू त न, नूतन। इसके बाद अगला देखिए अ नु प, अनुप। क्या शब्द लिखा हुआ है? अ नु प, अनुप। अगला देखिए ख र बू जा। क्या शब्द लिखा हुआ है? ख र ब के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और जा, शब्द बना खरबूजा। क्या शब्द बना? खरबूजा।
इसके बाद अगला देखिए, च बू तरा। शब्द क्या बना? च बू तरा, चबूतरा। शब्द बना चबूतरा। च बू तरा, चबूतरा। इसके बाद अगला शब्द देखिए, त र बूज, तरबूज। क्या शब्द है? त र बूज, तरबूज। अगला देखिए, प त लू न, पतलून। क्या शब्द लिखा हुआ है? प त लू न। ये देखिए ल के नीचे बड़े ऊ की मात्रा, तो इसका उच्चारण होगा पतलून। पतलून। ल का उच्चारण हमने थोड़ा लंबा किया, बाकी सब बिना मात्रा के शब्द थे इसलिए सबको छोटी मात्रा में बोला। इसके बाद देखिए हमारे कुछ बड़े ऊ की मात्रा के शब्द दिए गए हैं, इन्हें हमें मिलान करना है। पहला हमारे मिलान करा हुआ, देखिए पहला चित्र किसका है? भालू, तो ये भालू से मिलान करा हुआ है। इसके बाद नीचे भालू के नीचे वाला चित्र देखिए क्या है? आलू, तो किससे मिलान करेंगे? आलू। इसके बाद में तीसरा चित्र देखिए, ये किसका है? फूल। क्या है? फूल। इसके बाद में अगला चित्र किसका है? सूरज। क्या है? सूरज। इसके बाद में देखिए सबसे नीचे झूला, आप खाते हैं ना, ये लिखा हुआ यहाँ पे झूला। कौन कौन से शब्द देखे? फूल, आलू, भालू, आलू, झूला और सूरज। फूल, भालू, आलू, झूला और सूरज। इसके बाद देखिए कुछ और शब्द मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए आड़ू, ये कौन सा फ्रूट है? आड़ू। आ ड़ के नीचे बड़े ऊ की मात्रा, आड़ू। इसके बाद चाकू, क्या लिखा हुआ है? च, च के पास ऊ की मात्रा, चाकू। क्या शब्द लिखा हुआ है? चाकू। सूरज, सूरज। स, स के नीचे बड़े ऊ की मात्रा, र और ज, सूरज। नूर, न, न के नीचे बड़े ऊ की मात्रा और र, नूर।
फूल, भूल। क्या शब्द लिखा हुआ है? भूल। तो इतने सारे हमने ऊ की मात्रा के शब्द देखे। उम्मीद है आप लोगों को अब ऊ की मात्रा पढ़नी आ गई होगी। तो आप घर पे इस तरीके से ऊ की मात्रा के शब्द स्लेट पर लिख लिख कर बार बार उसको पढ़ने का अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।